Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं शैलजा और आप सभी का स्वागत है मेरे कुकिंग चैनल ट्रीट्स 26 में। दोस्तों, आज मैं सरसों वाली rohufish की रेसिपी शेयर कर रही हूं। तो चलिए बिना किसी देर के इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम rohufish लिया हुआ है। इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है मैंने। मैंने rohufish के पीसेस को बॉल में डाल दिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बाद में डाल रही हूँ मैं नमक और इसे मैरिनेट करके हम लोग 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो मैंने इसे साइड में रख दिया है। अब यहाँ पर मैं मसाला बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो पैन गरम कर लिया है मैंने। इसमें मैं डाल रही हूँ 10 काली मिर्चें, 2 चम्मच धनिया और 1 चम्मच मैंने ज़ीरा डाल दिया है और एक सूखी लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ। इसे भून लेते हैं हम लोग। भूनने के बाद इसे ठंडा करके पीसना है। तो यहाँ मिक्सर जार में मैंने 1 इंच अदरक डाल दिया है, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ और मैंने भुना हुआ मसाला डाल दिया है। उसके बाद मैं एक हरी मिर्च डाल रही हूँ, आधा चम्मच काला सरसों, आधा चम्मच पीला सरसों डाल दिया है। एक बार मैंने इसे पीस लिया था फ्रेंड्स, अब दूसरी बार मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरह का पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, अब इस पेस्ट को मैं अलग करके रख लूँगी और इसी मिक्सिंग जार में मैंने 2 टमाटर को भी पीस करके पेस्ट बना लिया है। अब सारे मसाले तैयार हो चुके हैं। अब मैं पैन में डाल रही हूँ सरसों का तेल और तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म कर लेना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए। अब मैरिनेट किए हुए सारे फ़िश के पीसेस को मैं तेल में डाल रही हूँ। एक तरफ से ये अच्छी तरह से कुक हो जाए उसके बाद ही आप इसे पलटें। ये देखिए, एक तरफ से ये बहुत अच्छा गोल्डन कलर इसमें आ चुका है। ये देखिए, तो 10 से 15 मिनट में सारे फ़िश के पीसेस तल करके मैंने तैयार कर लिए हैं। अब उसी तेल में मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच Kalonji, 2 तेज पत्ता। Kalonji की जगह आप फ्रेंड्स ज़ीरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे 2 प्याज जिसे मैंने काट लिया है। अब प्याज के सॉफ्ट होने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे हम चला लेते हैं। उसके बाद जो हमने मसाला तैयार किया था फ्रेंड्स उसे मैं डाल करके भून ले रही हूँ। और मसालों को हमें अच्छी तरह से भूनना है फ्रेंड्स, तभी machli करी अच्छी बनेगी। अब पिसा हुआ टमाटर मैं डाल रही हूँ इसमें। अब मैं डाल रही हूँ इसमें स्वाद अनुसार नमक। और नमक दोस्तों आप ध्यान से डालिए क्योंकि हमने मैरिनेट करने के टाइम भी मछली में नमक डाला था। मसाले को भूनते हुए मुझे 10 से 12 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 गिलास पानी। तो अब हम इसे चला लेते हैं और इसमें उबाल आने का वेट करते हैं। जब एक उबाल आ जाए इसमें, उसके बाद सारे मछली के पीसेस को मैं डाल लूँगी। ये देखिए, इसमें बहुत अच्छा उबाल आ चुका है। अब सारे मछली के पीसेस को डाल के मैं लो टू मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसको और पका लूँगी। अब मैं यहाँ ढक्कन ढक दे रही हूँ फ्रेंड्स। मछली को पकते हुए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब मैं ढक्कन खोल करके देख रही हूँ।
ये देखिए, हमारी machli करी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है। लग रही है ना कितनी टेस्टी और यमी। तो सरसों वाली मछली की बात ही कुछ और होती है दोस्तों। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। अब मैं इसे एक बॉल में सर्व कर रही हूँ। तो आप इसे चावल के साथ गर्मा गर्म खाएं, आपको बहुत ही पसंद आएगी। जो लोग भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों और मेरी कुकिंग वीडियोस आप लोगों को अच्छी लगी है, अगर अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हाँ, साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे भी ऐसी यमी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा दोस्तों। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।